आज मैं आप लोगों को बताऊंगी v neck का princess cut blouse. यहाँ पे मैंने बहुत ही परफेक्ट कफ के साथ ये blouse क्रिएट किया है, जिसे कम hight वाले ज़रूर ट्राई करें, because इससे होता है कि नेक लेंथ जो है बड़ा लगता है, जिससे जो है आपका hight का इल्यूजन लंबा क्रिएट होता है। ठीक है, तो इस वजह से आपको ये v neck का blouse ज़रूर ट्राई करना चाहिए। और जिसे मैंने इसमें cutting और stitching दोनों ही बताया है, जिसमें कि बहुत ही फिनिशिंग stitching का बेसिक बेसिक का तरीका आपको बहुत ही बताया है इजी तरीके में। तो वीडियो के एंड तक देखिए और आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि अस्तर ले लेना है। तो अस्तर को आपको इस तरीके से हाफ फोल्ड कर लेना है और तेरह इंच का blouse का लेंथ है तो एक इंच एक्स्ट्रा करके हम चौदह इंच पर इसे मार्क कर लेंगे। तो चौदह इंच पे आपको blouse का मार्किंग कर लेना है बैक पार्ट का। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर shoulder की मार्किंग करनी है। तो shoulder हम यहाँ पर साढ़े पाँच इंच का ले रहे हैं और यहाँ पर आर्म होल जो है यहाँ पर हम छः इंच का ले रहे हैं। तो यहाँ पर साढ़े पाँच इंच का shoulder हो जाएगा और छः इंच का आर्म होल हो जाएगा और इसे हम इस तरीके से मार्क करके स्क्वायर शेप में मार्किंग कर लेंगे। और जो है बैक आर्म होल में डेढ़ इंच का राउंड शेप दे देंगे। और यहाँ पर जो है नेक का जो विड्थ होगा वो चौड़ाई यहाँ पर मैं थ्री इंच ले रही हूँ, आप ढाई इंच भी ले सकते हैं। और उसमें का जो बैक नेक का जो डीपनेस है वो यहाँ पर साढ़े दस इंच ले रही हूँ मैं। और इसे v neck का आपको शेप दे देना है इस तरीके से। और यहाँ पर आपको इस तरीके से वी शेप नहीं करना है, आपको थोड़ा सा कर्व करके ये वी शेप का मार्किंग करना है। इससे वी शेप बहुत ही फिनिशिंग के साथ बहुत बढ़िया बनता है। आप स्ट्रेट इसे कट कर देंगे तो ये अच्छा वी शेप नहीं बनेगा। तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। और यहाँ पर चेस्ट है थर्टी सिक्स इन्चेज़, तो उसका चौथा भाग लेंगे और यहाँ पर डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे हम। और यहाँ पर कमर है थर्टी टू इन्चेज़, तो एट इन्चेज़ पर मार्क करेंगे, वन इंच बैक डार्ट के लिए लेंगे हम और डेढ़ इंच का मार्जिन करेंगे। तो इस तरीके से आपको मार्किंग कर लेना है बैक पार्ट का और इसे आपको कट कर लेना है। तो इस तरीके से बैक नेक को हमने कट कर लिया है। अब आपको फ्रंट पार्ट के लिए इस, इसे इस तरीके से हाफ फोल्ड कर लेना है। और यहाँ पर एक बात ध्यान रखें कि इसकी चौड़ाई जो है पंद्रह इंच होनी चाहिए। तो और इसकी जो लंबाई होगी फ्रंट पार्ट की वो पंद्रह इंच पर लेंगे हम। बैक पार्ट चौदह इंच पर मार्क किया था हमने, तो एक इंच एक्स्ट्रा करके पंद्रह इंच पर आपको इसे मार्क करना है। तो फ्रंट पार्ट का लेंथ हो जाएगा यहाँ पर पंद्रह इंच पर, इसकी जो जो चौड़ाई होगी वो भी पंद्रह इंच पर होगी। और यहाँ पर जो है फ्रंट साइड हम ढाई इंच पर मार्क करेंगे। हम ढाई इंच पर मार्क इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम जब टक बनाएंगे उसको कवर करने के लिए यहाँ पर ढाई इंच पर मार्क कर रहे हैं। दो इंच टक के लिए हो जाएगा और हाफ इंच जो है हुक पट्टी के लिए हो जाएगा। तो यहाँ पर इसलिए हम ढाई इंच पर मार्क कर रहे हैं।
अब यहाँ पर शोल्डर की मार्किंग साढ़े पाँच इंच पर करनी है और आर्म होल की मार्किंग जो है छः इंच पर करनी है आपको। इस तरीके से आपको दोनों मार्क करके आपको इसे स्क्वायर शेप में मार्क कर लेनी है। जैसे कि हमने बैक पार्ट पर किया था, सेम आपको वैसे ही करना है, लेकिन बैक पार्ट में हमने कर्व शेप जो है डेढ़ इंच पर दिया था, लेकिन फ्रंट आर्म होल में आपको वन इंच का राउंड शेप देना है। अब आपको इसे कट कर लेना है। आप इस तरीके से मार्क करके कट करेंगे तो आपका ज़्यादा फैब्रिक वेस्ट नहीं होगा, स्लीव्स वगैरह के लिए आपका निकल जाएगा, इसलिए हम इस तरीके से मार्क करके इसे कट कर रहे हैं। तो इस तरीके से आपको भी कट कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, नेक की चौड़ाई जो है थ्री इंच पर मार्क करनी है, जितना हमने बैक पार्ट पर लिया था। और यहाँ पर Front neck का डीपनेस यहाँ पर सेवन इन्चेज़ का ले रही हूँ मैं। तो इस तरीके से आपको इसमें का डीपनेस सेवन इंच होगा, चौड़ाई तीन इंच करके इसे वी शेप में मार्क कर लेंगे। और बैक पार्ट में जिस तरीके से हमने कर्व शेप में मार्क किया था, उसी तरीके से Front neck पे भी हल्का सा कर्व दे करके वी शेप का मार्किंग कर लेंगे। और यहाँ पर जो है चेस्ट का दसवां दसवां भाग लेना होता है तो यहाँ पर थ्री पॉइंट सिक्स इन्चेज़ पर मार्क करूँगी और बस्ट पॉइंट यहाँ पर ऊपर से साढ़े दस इंच पर मार्क करूँगी। तो बस्ट पॉइंट साढ़े दस इंच पर हो जाएगा और इसमें की जो चौड़ाई होगी वो थ्री पॉइंट सिक्स इन्चेज़ पर हो जाएगी और नीचे साइड भी आपको थ्री पॉइंट सिक्स इन्चेज़ पर मार्क कर लेना है और इसे इस तरीके से princess cut blouse का शेप दे देना है। और यहाँ पर एक इंच ऊपर आपको मार्किंग करनी है। हम यहाँ पर एक इंच ऊपर इसलिए मार्किंग कर रहे हैं because ये एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा, जिसे हम जब टफ का टक बनाएंगे तो ये फैब्रिक कवर होगा। तो यहाँ पर जो है जहाँ पे हमने लाइन ड्रॉ किया था वहाँ पर आपको दोनों साइड दो दो इंच पर मार्क कर लेना है और इसे ट्रायंगल का शेप दे देना है इस तरीके से। यहाँ पे हमने नीचे एक्स्ट्रा फैब्रिक इसलिए लिया है क्योंकि जब टक बनता है तो फैब्रिक ऊपर चढ़ने लगता है, तो इस तरीके से आप मार्क करेंगे तो फैब्रिक ऊपर नहीं चढ़ेगा, परफेक्ट फिटिंग होगी। अब यहाँ पर हम चेस्ट का मार्किंग करेंगे तो चेस्ट लेंगे हम नाइन इन्चेस पर, वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे और डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे। अब यहाँ पर फ्रंट साइड जो हमने मार्क किया था टग और हुक पट्टी के लिए, उसको आपको इस तरीके से ट्रायंगल में मार्किंग कर लेनी है। अब आपको यहाँ पर कमर की मार्किंग करनी है। यहाँ पर कमर हो जाएगा एट इन्चेस, दो इंच का हम टग लेंगे उसके लिए हो जाएगा डॉट के लिए, तो यहाँ पर दो इंच और हम मार्किंग कर लेंगे और हाफ इंच जो है और मार्किंग करेंगे क्योंकि कर्व साइड में हाफ इंच और एक्स्ट्रा चला जाता है, सिलाई के लिए मार्जिन चला जाता है, तो इसलिए हम मार्किंग करेंगे और डेढ़ इंच का मार्जिन लेकर के इसे शेप दे देंगे और इसे इस तरीके से ट्रायंगल में मार्किंग करना है आपको और इसे आपको कट कर लेना है।
इस तरीके से। अब मैं यहाँ पर एक चीज़ बताना भूल गई थी आपको, यहाँ पे जो है हमने दो इंच जो है टक के लिए लिया था, हाफ़ इंच जो है यहाँ पे हुक पट्टी के लिए लेना है आपको। तो जब इस तरीके से मार्क करते हैं तो हल्का सा फ्रंट साइड में एक्स्ट्रा इस तरीके से लेकर के इसे मार्किंग करनी है। ऐसा करने से ये होगा कि आपका वी शेप का जो शेप है वो ख़राब नहीं होगा, परफेक्ट में बनेगा। तो इस तरीके से आपको मार्क करना है। तो इस तरीके से हमने मार्किंग कर ली है। अब बैक पार्ट को मैं आपको स्टिच करके दिखाती हूँ। तो आपको बैक पार्ट को मेन फैब्रिक के ऊपर में इस तरीके से रखना है और इसके बाद आपको इसे स्टिच कर लेना है। यहाँ पर जैसे कि जो प्रिंटेड फैब्रिक होता है उसको आप डायरेक्ट कट मत करें, पहले अस्तर को जॉइंट कर लें उसके बाद कट करें, नहीं तो जिसमें का जो प्रिंट है वो इधर उधर हो जाता है। इस वजह से आप पहले अस्तर को अच्छे से फिक्स करके अटैच कर लें, उसके बाद मेन फैब्रिक को कट करें इस तरीके से। तो इस तरीके से जो है हमने कट कर लिया और बीच बीच में आपको छोटे छोटे नोचेस लगा लेने हैं, इससे जो है अच्छे से ये पलटेगा फिनिशिंग के साथ। तो इस तरीके से आपको इसे आलपिन वगैरह को निकाल लेना है और इसे पलट लेना है। अब पलटने के बाद जो है इसके ऊपर आपको सिलाई लगानी है इस तरीके से। इस तरीके से इसके ऊपर में आपको सिलाई लगा लेनी है, नीचे साइड भी आपको सिलाई लगा लेनी है। इस तरीके से हमने सिलाई लगा ली है। अब मैं आपको टक बनाने का बहुत ही अच्छा तरीका बताऊंगी। बहुत ही कई लोग कहीं पर भी टक बना देते हैं, बट ऐसा नहीं करना है आपको। सबसे पहले हाफ फोल्ड करके डेढ़ इंच का मार्जिन लेना है आपको। उसके बाद आपको इसका सेंटर पार्ट निकालना है। तो सेंटर पार्ट इसका हो जाएगा साढ़े चार इंच पर आ जाएगा इस तरीके से। और दोनों साइड आपको इस तरीके से मार्किंग कर लेनी है और यहाँ पर बीच में इसका सेंटर पार्ट निकाल लेना है और फोर इंच ऊपर जो है इस तरीके से मार्किंग करनी है। और जो है और कैंची की नोक की मदद से इसे हल्का सा इसे घिस देना है इस तरीके से। और आप देखेंगे कि दूसरे साइड जो है मार्किंग हो जाएगी, जो मार्क है वो आ जाएगा और उसे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना है और उसके बाद आपको इसे टक बनाना है। इससे जो है बैक डार्ट जो है बहुत फिनिशिंग के साथ परफेक्ट बनेगा, कहीं अलग अलग जगह नहीं बनेगा, परफेक्ट जगह में बनेगा। तो इस तरीके से आप भी बना सकते हैं।
अब यहाँ पर फ्रंट पार्ट जो है का नेक या एरिया जो है और यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ। अगर आप पाइपिंग वगैरह नहीं करना चाहते हैं तो इस ये टेक्निक ज़रूर ट्राई करें। तो इस तरीके से आपको नेक एरिया को सबसे पहले स्टिच करना है। उसके बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर लेना है और छोटे छोटे नॉचेस लगा लेने हैं और उसके बाद बीच से सिलाई लगा लेनी है इसकी। अगर आपका पाइपिंग वगैरह नहीं बनता है तो आप इस तरीके से ट्राई करें, इजीली वे में आपका नेक एरिया रेडी हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको इसे मार्क करके सॉरी स्टिच कर लेना है अपर साइड से भी। इस तरीके से जो है अपर साइड को स्टिच कर लेना है। उसके बाद मेन फैब्रिक और अस्तर को जॉइंट कर लेना है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे आपको कट कर लेना है। उसी तरीके से जो है साइड पार्ट जो है princess cut blouse का जो साइड पार्ट है उसको आपको इस तरीके से जॉइंट करना है। आप एक बात ध्यान रखें कि जब इस तरीके से आप जॉइंट करते हैं तो अपर पार्ट को हल्का सा इस हल्का सा खींचते हुए आपको जॉइंट करना है, नहीं तो छोटा बड़ा हो जाएगा ये। तो इस वजह से आपको हल्का सा खींचते हुए जॉइंट करना है और इसके ऊपर आपको सिलाई लगा लेनी है। ये ऑप्शनल है, बट आप इस तरीके से सिलाई लगाएंगे तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ आपका blouse का पफ बनेगा। तो इस तरीके से हमने डबल सिलाई लगा ली है। अब इसके नीचे जो है हम पट्टी लगाएंगे। तो इस तरीके से आपको पट्टी को एक बार जॉइंट कर लेना है और उसके बीच से भी आपको एक बार सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद पलट करके फोल्ड करके आपको इसे स्टिच कर लेना है। तो इस तरीके से आप स्टिच कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है हुक पट्टी के लिए जो बनाते हैं वो बनाना है आपको। तो इस तरीके से आपको स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए जब आप पट्टी लगाते हैं तो दोनों साइड एक्स्ट्रा फैब्रिक होना चाहिए। इस तरीके से आप, आपको सेटिंग करके इसे पट्टी लगानी है। यहाँ पर देखिए अपर साइड को इस तरीके से मोड़कर आपको सिलना है, नहीं तो क्योंकि हम इसमें पाइपिंग तो कर नहीं रहे हैं तो इस वजह से आपको इसे इस तरीके से मोड़ के स्टिच करना है। उसी तरीके से जो हुक पट्टी है उसको भी आपको जॉइंट करना है। दोनों साइड जो है एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़कर आपको इसे जॉइंट करना है और अपर साइड को इस तरीके से फोल्ड करके इसे ट्रायंगल में इस तरीके से फोल्ड कर लेना है।
जिससे कि फिनिशिंग के साथ ये पट्टी लग जाएगी और कहीं पर भी एक्स्ट्रा फैब्रिक नहीं दिख रहा है। देखिए आप, इस तरीके से दोनों पार्ट को आपको रेडी कर लेना है। अब आपको बैक नेक में शोल्डर को ज्वाइन करना है। हमने देखिए शोल्डर ज्वाइन कर लिया और जो है स्लीव्स को भी यहाँ पर ज्वाइन कर लिया है। इस तरीके से आपको भी ज्वाइन कर लेना है। उसके बाद मैं आपको यहाँ पर blouse का जो मेन जॉइंट होता है वो बताऊंगी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों को इस तरीके से रख लेना है और जो काज पट्टी और जो हुक पट्टी होगी उसको इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर रखना है आपको और इस तरीके से अच्छे से मिला लेना है, कहीं छोटा बड़ा नहीं हो जाए। इस तरीके से आपको मिला लेना है। उसके बाद आपको ऊपर से ही सिलाई करनी है फिनिशिंग के लिए, अपर साइड से ही आपको इसकी stitching करनी है। उसके बाद आपको इसे पलट लेना है और पलटने के बाद एक बार अंदर से स्टिच कर लेना है इस तरीके से। देखिए अब हम यहाँ पर जो है हुक का पकड़ने वाला जो हिस्सा होता है वहाँ पर को छोड़ेंगे, उसके बाद कमर का मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर कमर एट इन्चेज़ पर हम मार्क करेंगे और यहाँ पर चेस्ट का मार्किंग करेंगे नाइन इंच पर। तो इस तरीके से चेस्ट का मार्किंग करना है आपको। और यहाँ पर जो है बाँह की मोहरी साढ़े पाँच इंच है, तो यहाँ पर जो है हम इसे मार्क करेंगे और इसे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे और इसे स्टिच कर लेना है। एक बात ध्यान रखें कि हमेशा आपका साइड का जो फिटिंग है वो स्ट्रेट आना चाहिए। अगर नहीं आता तो आप समझ जाइए कि आपका blouse में कुछ गड़बड़ी है। और इस साइड जो है आपको कोई फैब्रिक नहीं छोड़ना है, फ्रंट साइड आपको सीधे ही कमर की मार्किंग करनी है और यहाँ पर चेस्ट की मार्किंग करनी है इस तरीके से, और यहाँ पर स्लीव्स की मार्किंग करनी है। साढ़े पाँच इंच पर स्लीव्स की मार्किंग करनी है और इसे स्ट्रेट लाइन में मार्क कर लेना है इस तरीके से और इसे स्टिच कर लेना है। इस तरीके से हमारा blouse रेडी हो चुका है। मैंने बैक में डोरी डाल दी है और देखिए कितने फिनिशिंग के साथ परफेक्ट पफ में बना है ये blouse. तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें and thanks for watching this video.